अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं और अपने dog को ट्रेन करना चाहते हैं, वो भी बहुत सारी अमेजिंग कमांड्स, तो ईजिली आप इस चैनल के थ्रू अपने dog को सिखा सकते हैं। और लेना चाहते हैं प्रॉपर गाइडेंस हिंदी में, वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और सबसे पहले लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन लेने के लिए सब्सक्राइब बटन के साइड में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में जिसका नाम है triple H D T Sahil Sunil smart dogs training. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे एक doberman pinscher की purity check करते हैं, तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो जैसे कि मैंने बताया doberman pinscher मैंने इसमें ऐड किया था, जैसे कि अलग अलग कंट्री में लोग अलग अलग नाम लेते हैं, जैसे कहीं पर dobie बोलते हैं, कहीं पर खाली doberman बोलते हैं, वैसे बहुत सारे अन्य नाम हैं इसके। तो लेकिन मैंने अभी जैसे doberman pinscher बोला तो इसके बारे में थोड़ी चीज़ मैं आपको बताता हूँ। doberman एक ब्रीड है जो जर्मनी से, जहाँ पर उसका ओरिजिन था, जिसमें एटीन सिक्सटी में इसको बनाया गया था इस ब्रीड को। इससे अलग doberman का जो लाइफ स्पैन है, जो जीता है वो दस से चौदह साल तक में जी लेता है। तो अब मैं बात करूंगा कोट की और कलर्स की। तो कोट में इसका जो कोट होता है वो शॉर्ट होता है और इसका फ्लैट कोट होता है जो कि बहुत शाइनिंग होता है। और इससे अलग इसके कलर्स की बात करूँ तो पांच कलर में आता है। एक आता है रेड, एक ब्लू, एक वाइट और एक आपका ब्लैक और एक आपका फॉन कलर होता है जिसको इजाबेला भी बोलते हैं। और इससे अलग अगर आप एक ऐसा dog लेना चाहते हो अच्छा गार्ड हो और एक फैमिली dog भी हो, तो आप doberman pinscher ले लीजिए। तो इस ब्रीड की एक अच्छी खासियत ये है कि आपको छोटी छोटी चीज़ों पे बार्क करके अलर्ट कर देगा। तो इस वीडियो को बनाने का मेन मोटिव ये है कि अगर आप कोई dog खरीदना चाह रहे हो, उस पर पैसा लगाना चाह रहे हो, तो आपको पहचान हो सके कि वो pure ब्रीड है। वैसे तो अगर आपको पैसा लगा रहे हो, ठीक है, और आपको mix मिल रहा है, तो इससे बढ़िया आपको mix वैसे ही फ्री में मिल सकता है। बहुत सारे एडॉप्शन के सेंटर होते हैं, बहुत जगह पे होते हैं, आप वहाँ उनसे बात कर सकते हो, आपको दिला सकते हैं। मेरा सजेशन आपको यही रहेगा कि आप खरीदने से अच्छा है कि ज़्यादा से ज़्यादा अडॉप्ट करें। तो मैं अब आपको थोड़ी पहचान बताता हूँ जिससे आपको पता चलेगा कि ये pure doberman pinscher है। तो आपको अभी जो बात ध्यान रखनी है वो ये है कि कोट का कलर और उसकी नोज़ का कलर, जिसका जो मैं अभी एक कॉम्बिनेशन बता रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। सबसे पहले तो अगर आप कोई वाइट doberman देख रहे हो तो उसके ऊपर पिंक नोज़ होगी, ठीक है, और अगर आप ब्लैक देख रहे हो तो उस पर ब्लैक नोज़ होगी, और अगर आप रेड देख रहे हो तो उस पर डार्क टैन होगी, और अगर आप फॉन कलर देख रहे हो तो उस पर डार्क ब्राउन होगी, और अगर आप ब्लू कलर देख रहे हो तो उस पर डार्क ग्रे होगी। तो इस ये जो आप ये जो कॉम्बिनेशन है इसको ध्यान रखते हुए आप पहले चेक करना।
और दूसरी चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि उसका नोज़ का कलर और उसके नेल्स का कलर जो हमेशा सेम होता है। जैसे कि अगर आपने एक doberman है, वो उसका कलर है ब्लैक टेन में, और तो उसके नेल्स के कलर भी देखना ब्लैक होगा। तो इसी तरीके से आप मैच कर लेना। और हमारे इंडिया में सबसे कॉमन जो पाए जाते हैं doberman वो होते हैं ब्लैक टेन में और एक रेड टेन में। तो इस वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ कहाँ कहाँ पर टेन कलर होना चाहिए, आप बिल्कुल ध्यान से देखिए इसको। अब हम आगे चलते हैं। अब आपको ध्यान रखना है उसकी टेल का। टेल हमेशा स्ट्रेट होगी और पतली होती है टेल हमेशा doberman की, ना वो कर्व, बिल्कुल कर्व नहीं बनाना चाहिए उसको, इस बात का आपको ध्यान रखना। तो अब मैं आगे चलता हूँ। तो इसमें एक अपर जो होता है और एक लोअर जो होता है dog का। तो जॉ जो होता है इससे मिलके मजल बनता है पूरा, जो आगे का dog का पार्ट होता है वो मजल होता है। अब जो doberman के मजल का पार्ट जो होता है वो हमेशा फ्लैट होता है और पतला होता है। और अगर मैं doberman की बात करूं तो इसमें दो तरीके के आपको मिलेंगे, एक तो हैवी बोन में भी मिलते हैं और एक आपको लो बोन में मिलते हैं। वो आपकी चॉइस है, जैसे आप उसमें बजट होगा आपका उस हिसाब से आप ले सकते हो। तो अब हम बात करेंगे अगली प्योरिटी की पहचान की, वो है dog के ईयर्स। उसका देखना वी शेप बना रहा होगा और वो हमेशा फ्लैट नीचे की तरफ रहेंगे। आपने हमेशा देखा होगा doberman के कान खड़े हुए होते हैं, तो वो उनके कान जो होते हैं उनको क्रॉपिंग की जाती है बचपन में, लेकिन वो इंडिया में इलीगल है, तो आपको वो नहीं करानी है। आप जब बच्चा देखें तो उसके वी शेप के हों जो ईयर्स हैं और बिल्कुल फ्लैट होने चाहिए।
I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इससे अलग आप क्या कर सकते हैं, हमारी Membership का इस्तेमाल कर सकते हैं। Membership लेने के बाद क्या होगा, आपको ऑनलाइन ट्रेनिंग दी जाएगी, उसमें आपको यहाँ आने की जरूरत नहीं है, आपको जहाँ आपको अपने पास dog रखना है उसको सिखाना है, बस हम लोग आपको गाइड करेंगे उसमें अच्छे से। आप क्या कर सकते हैं, नीचे मैंने नंबर दे रखे हैं, इस पर मेरे को Membership लिख के भेजें, हम आपको डिटेल प्रोवाइड करेंगे। आप डिटेल्स देखने के बाद Membership ज्वाइन करेंगे, आपका एक पर्सनल ग्रुप बनेगा, उसमें आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। तो जैसे कि दोस्तों आपको पता है कि केरल में इस वक्त बहुत ज़्यादा बाढ़ आई हुई है, बहुत लोग फेस कर रहे हैं, बहुत बुरा हो रहा है उनके साथ। तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, पूरे इंडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम लोग सब मिलके उनके साथ खड़े रहें। तो आप भी उनकी हेल्प कर सकते हैं। आ, जैसे कि अभी मैन पावर वहाँ नहीं जा पा रही है, प्रॉब्लम हो रही है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि फाइनेंशियली उनको हेल्प कर सकते हैं। तो फिलहाल हम क्या कर सकते हैं कि पेटीएम पे आप जाइए, वहाँ पर लिखा हुआ है कि केरल पे जो फ्लड आई हुई है वहाँ पर डोनेट करने का ऑप्शन है, तो आप वहाँ पर जाइए, वहाँ पर जितना आप जितना भी आपका बजट बनता है, थोड़ा भी आपका बजट है, ये नहीं हम ये नहीं कह रहे आप बहुत ज़्यादा आपका बजट नहीं बनना, आप बहुत ज़्यादा पे करें, थोड़ा थोड़ा करके हम लोग बहुत हेल्प कर सकते हैं उनकी। तो आप थोड़ा सा पे कर दीजिए, हम भी पे कर रहे हैं। देखो ऐसा है कि इंडिया किस चीज़ से बना है, ईस्ट पार्ट है, वेस्ट पार्ट है, नॉर्थ पार्ट है पार्ट है साउथ पार्ट है, हम सबसे मिलके एक इंडिया बनता है। और अगर आज हम केरल के लिए खड़े नहीं होंगे तो आप ये उम्मीद मत रखना कि कल अगर आपके साथ कुछ बुरा होगा तो और लोग आपके लिए खड़े होंगे। तो हम लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम लोग उनकी हेल्प करें। तो मैं आपको वीडियो के नीचे एक डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, वहाँ से भी आप डोनेट कर सकते हैं। तो दोस्तों smart dogs training को Instagram पे फॉलो करना ना भूलें और फेसबुक पे लाइक करना ना भूलें। इस पे आपको जो भी नई अपडेट्स आएंगे आपको मिलती रहेंगी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगी होगी। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।